Hey guys welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ जिमीकंद की रेसिपी। तो नॉर्मली जिमीकंद को पहले उबाला जाता है, फिर इसे धूप में सुखाया जाता है, तब इसकी सब्जी बनाई जाती है। लेकिन आज हम जिमीकंद को बिना उबाले बिना धूप में सुखाए इसकी सब्जी बनाने वाले हैं। तो ये रेसिपी आप सभी को बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर से देखिएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे हाफ के जी जिमीकंद लिया हुआ है। अब जिमीकंद की हम कटिंग करेंगे। तो जिमीकंद थोड़ा सा हार्ड होता है, इसलिए इसे कट करने में थोड़ी सी मुश्किल आ सकती है, लेकिन आप बड़े वाले चाकू का यूज करके इसे आसानी से काट सकते हैं। तो मैंने तो यहाँ पे बड़े वाले चाकू से इसे इस तरीके से अब कट कर लिया है। अब मैं इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूंगी। तो लो जी, यहाँ पे हमने जिमीकंद को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब जो इसके छिलके हैं ना, उसे भी हम इस तरीके से निकाल लेंगे। तो देखिए, इसके छिलके भी बड़ी आसानी से निकल गए हैं। इसी तरीके से हमें सारे जिमीकंद के छिलके निकाल लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे जिमीकंद के छिलके निकाल लिए हैं। तो चलिए इसे हम वॉश कर लेते हैं। तो वॉश करने के लिए यहाँ पे हमने लिया है एक बाउल, उसमें हमने पानी डाल के रखा हुआ है। अब इसमें हम सारे जिमीकंद को डालेंगे और इसे अच्छे से रगड़ते हुए हम वॉश कर लेंगे। तो वॉश करने के बाद क्या करना है, सारे जिमीकंद को एक दूसरे बर्तन में हमें ट्रांसफर कर लेना है। तो सारे जिमीकंद को हमने एक बर्तन में रख लिया है। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैंने तो यहाँ इसे बहुत ही पतले पतले और छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, देखिए। तो चलिए इसी तरीके से हम सारे जिमीकंद को कट कर लेते हैं। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारे जिमीकंद को कट कर लिया है। हमने इसे किसी एक ही शेप में कट नहीं किया है, हमने इसे अलग-अलग शेप में कट कर लिया है। बस इसे पतला कट करना जरूरी है ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। तो चलिए इसे हम फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे हमने कढ़ाई में खूब सारा तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल हमारा यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे गर्म हो चुका है। अब हम थोड़े-थोड़े करके जिमीकंद को यहाँ पे डालेंगे और इसे उलटते पुलटते हुए फ्राई कर लेंगे। तो जितना यहाँ पे कढ़ाई में हमारा जिमीकंद आया उतना ही हमने यहाँ पे इसे डाल दिया है। अब चम्मच चलाएंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट के बाद यहाँ पे हमारे जो जिमीकंद है वो थोड़े-थोड़े से फ्राई हो चुके हैं। तो हमने यहाँ पे चम्मच चला दिया है। अब हम दूसरे साइड को भी दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें जिमीकंद को फ्राई करते हुए लगभग पाँच से छह मिनट हो चुके हैं और जिमीकंद जो है काफी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। इसमें बहुत ही बढ़िया सा गोल्डन कलर भी आ चुका है। तो हमें क्या करना है, बस इसे हमें कढ़ाई से बाहर निकाल लेना है।
जिमीकंद को फ्राई करते वक्त आपको गैस का फ्लेम मीडियम पर ही रखना है। अगर आप इसे हाई पे रखेंगे तो जिमीकंद बहुत ही जल्दी जल जाएगी, लेकिन अगर आप इसे लो पे रखेंगे तो जिमीकंद बहुत सारे ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेगी। तो आपको गैस का फ्लेम मीडियम पर ही रखना है। तो चलिए बाकी बचे हुए जिमीकंद को भी हम सेम उसी प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने बचे हुए सारे जिमीकंद डाल दिए हैं और बस चम्मच चलाते हुए इसे उलटते पुलटते हुए दोनों साइड से इसे गोल्डन होते तक हमने फ्राई कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमने सारे जिमीकंद को फ्राई कर लिए हैं। तो चलिए जिमीकंद को फ्राई करने के बाद इसी कढ़ाई में हम सब्जी बनाएँगे। तो यहाँ पे तेल बहुत ही ज़्यादा है तो हमें तेल को यहाँ पे कम कर लेना है, उसके बाद हमें सब्जी बनानी है। तो चलिए आधा कटोरी तेल हमने यहाँ पे कम कर दिया है और बाकी बचे हुए तेल में हम सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अगर आपको सरसों पसंद है तो आप सरसों का भी यूज कर सकते हैं। जीरा जैसे ही तड़केगी हम यहाँ पे डालेंगे प्याज और हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे दो प्याज को लंबे लंबे टुकड़ों में काट के रखा हुआ है। पाँच हरी मिर्च को भी मैंने यहाँ पे बीच से फाड़ के लिया हुआ है। जीरा के तड़कते ही हम यहाँ पे इसे डाल देंगे और क्या करना है, बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमने प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से मिक्स कर ली है। तो इसके बाद हमें क्या करना है, बस यहाँ पे हमें ढक्कन बंद करके इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेना है। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें प्याज और हरी मिर्च को पकाते हुए तीन मिनट हो चुके हैं और प्याज में काफी अच्छे से पिंक पिंक सा कलर आ चुका है। प्याज हमारी बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट हो चुकी है। हमें प्याज को इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है। तो चलिए यहाँ पे हरी मिर्च और प्याज तो अच्छे से पक चुकी है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे टमाटर की प्यूरी। तो मैंने यहाँ पे पाँच बड़े टमाटर की प्यूरी बना के रख ली थी, तो मैंने यहाँ पे सारी प्यूरी डाल दी है। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे मिर्च का पाउडर। मैंने यहाँ पे हरी मिर्च का भी यूज किया हुआ है, इसलिए मैंने मिर्च का पाउडर यहाँ पे कम ही डाला है। फिर यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब सारे सूखे मसालों को हम टमाटर की प्यूरी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम ढक्कन बंद करके इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें मसालों को पकाते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारे जो मसाले हैं ना काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसमें हम चम्मच चला लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो मसाले हैं ना बहुत अच्छे से पक चुके हैं। इस स्टेज पे हम डालेंगे बढ़िया सा फ्लेवर लाने के लिए कसूरी मेथी। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच कसूरी मेथी डाल दिया है। कसूरी मेथी डालने के बाद हम फिर से चम्मच चलाएँगे और इसे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे।
तो चलिए कसूरी मेथी भी यहाँ पे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इस स्टेज में हम डालेंगे दही। तो मैंने यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा दही लिया हुआ है। तो मैंने यहाँ पे खट्टे वाले दही को अच्छे से फेंट के लिया हुआ है। आप इसे बिना फेंटे भी ले सकते हैं। दही डालने के बाद हमें लगातार चम्मच चलाते हुए इसे तीन से चार मिनट के लिए पका लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम पर ही रखना है और इसे तब तक चम्मच चलाते हुए पकाना है जब तक कि दही में एक उबाल ना आ जाए। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें दही को पकाते हुए तीन मिनट हो चुके हैं और इसमें देखिए बहुत ही बढ़िया सा उबाल आ चुका है। यहाँ पे जो दही है ना, काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ गिलास पानी डाला हुआ है और अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी पसंद है तो आप पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए हमने पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद आप देख सकते हैं ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा पतली है, लेकिन जैसे ही सब्ज़ी बन जाएगी ना तो ग्रेवी की थिकनेस बढ़ जाएगी। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे फ्राई किए हुए जिमीकंद को और इसमें हम चम्मच चला देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने जिमीकंद को ग्रेवी में डाल के चम्मच चला लिया है। अब यहाँ पे हम ढक के इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे हमारी जिमीकंद की सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। इसकी ग्रेवी भी आप देख सकते हैं काफ़ी थिक हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमारी जिमीकंद की सब्जी पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। मैं इसकी सॉफ्टनेस भी दिखाती हूँ। देखिए ये कितनी सॉफ्ट हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, तो चलिए फिर सबसे लास्ट में हम यहाँ पे डालेंगे खूब सारा हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद हम फिर से चम्मच चलाते हुए इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाले का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे सिंपल तरीके से बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मसाले वगैरह बिल्कुल भी ना डालिए, ये ऐसे ही बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो मेरी रेसिपी आप सभी को अगर अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। थोड़े से धनिया पत्ता से हम इसे गार्निश कर लेते हैं और हमारी जो सब्जी है ना पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए फिर मिलते हैं इसी तरीके की अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.